नमस्कार दोस्तों स्वागते हमारी यूटूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सोहिला, 17 और 18 दिसंबर तुला रासी के महारासी फल के बारे में दोस्तों आप सभी को बता दें की आप यह बात तो जानते हैं कि भगवान की लिला अप्रम पार है, भगवान जब भी देते हैं, छप पर भाड के देते हैं, भगवान किसी के साथ नया इनसाफी नहीं करते, हर एक एक विक्ति के कर्मों का फल उन्हें जरूर देते हैं, आपके भी जीवन काल में कुछ ऐसे ही घटना होने वाली है, जहां दोस्तों हम आप सभी को बता दें की आज से लेकर आपके होस उड़ जाएंगे, जिहां दोस्तों, साती दोस्तों आपको बता दें कि आपके घर वाले परिवार वाले खुसियों में मग न रहेगा, जिहां दोस्तों, और इसके उपरान थी हम आपको यह बात भी बताना चाहेंगे, कि यह तीन दिनों के शमय अबधी में, जब आपके खुसियों का दोर प्रारम होगा तो दोस्तों आपको जो भी लोग इज़त नहीं करते थे जो आपको छोटा कहकर आपसे बात नहीं करते थे दोस्तों एसे लोगों का होस उड़ जाएंगे जिहां दोस्तों और एसे लोगों के खाने पीने अब नहीं पचने वाले जि जिहां दोस्तों आप सभी को बता दें कि अब आप सभी के जीवन काल में भी आपके अच्छे कर्मा का फल आपको मिलने वाले हैं। जिहां दोस्तों आप सभी को बता दें कि भगवान की लीला है इन्हें कोई नहीं समझ सकता बस यह हम जान सकते हैं। भगवान के घर देर है लेकिन अंधेर नहीं। जिहां दोस्तों और आपकी देर की घरी समाप्त हो चुकी है। अब आपके जीवन काल में रोशनी का नया किरन जागने वाली है। जिहां दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि यह समय से भगवान सनिदेव का आशिरवात आप सभी के सर पर होने वाले है। जिहां दोस्तों जिनसे आप सभी के जीवन काल में बहुती बड़े बड़े परिवर्तन होने वाले है। जिहां दोस्तों पूरे घर माहूल में आपके नाम का धिंडोरा होने वाला है। आप ही नाम का गुझेगा और सब लोग यही कहेंगे कि आखिर केसे यह इतनी बड़ी सफलताओं को प्राप कर रहा है। आखिर इन्हें कोई जादूई किताब तो नहीं मिल गई। दोस्तों तरह तरह के शवाल आप सभी के आस पडोस में होने वाले हैं। जिहां दोस्तों, दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि यह समय से जो भी ग्रहों की शुव इसती बनने वाली है, जो भी ग्रहों में शुव योग का निरमान हुआ है, दोस्तों इनका सिधा असर आपके कुंडली पर पढ़ चुका है, जिनसे दोस्तों भगवान सनिदेव क आसिम आसिरवात आप सभी को प्राप्त हो रहा है, दोस्तों आपके जीवन काल में कई ऐसे बहुती महतपुन मोके आने वाले हैं, बहुती महतपुन पल आने वाले हैं, जिनसे आप सभी का जीवन पूरी तरफ बदल जाएगा, और दोस्तों इन सभी के बारे में हम आपको इस बीडियो में पहुती विस्तार से आपको बताने वाले हैं अगर पिछले समय में आपको कोई दुख दिया है तो दोस्तों वे आपके दुख नहीं है वे आपके इम्त्हा की घड़ी थी वे आपके परिक्षा की घड़ी थी और दोस्तों अब आपको फल मिलने वाले हैं और दोस्तों ये अश्यमेही आप इनसे चुक जाएंगे तो दोस्तों ये आपके सबसे बड़ी जीवन की गलती होगी इसलिए दोस्तों बस हमारा आपसे यही निवेदन है कि दोस्तों वीडियो को आप बिना इसकी पिये सुरू से लेकर अंतक देख लिजेगा दोस्तों हमा बगवान सनिदेप के सच्छे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं दोस्तों वीडियो को एक प्यारा शालाइक अवश्य कर दे और इनके लिए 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 जैशनिदेप दोस्तों सनिदेप का आस्म आसिरवात आप सभी को प्राप्त होगा और दोस्तों चैनल को सब यहां पर बेठे हैं और जो तुम्हारे साथ बुरा करता है उन्हें भी दंड देने के लिए हम यहां पर बेठे हैं इसलिए कोई भी कार को शुरू करने से पहले घबराना नहीं है बस धर्म के रह पर अच्छे अच्छे कर्म करते जाना है और फल समय आने पर वह आपको जरूर ही मिलेगा जिहां दोस्तों तो दोस्तों भगवान सनिदेप का यह ज्यान अगर आपको अच्छा लगा हो सटिक लगा हो तो दोस्तों वीडियो को एक प्याराशा लाइक आवश्य करें और कमेंड बॉक्स में इनके लिए लिए जैस्री कृष्न राधे राधी तो आए दोस्तों इससे के साथ बात करते हैं कि सनिदेप के आशिरवात से आपको किन-किन छेतरों को लेकर शाबदान रने ह होंगे कौन से कार आपके लिए भागे साली होंगे और किन-छेतरों में आपको कार करने से लाप की प्राप्ति होगी और भगवान सनिदेप के आशिरवात से आपके घर के माहलों में पारवार एक जीवन में स्वास्त बिजनस वेपार में क्या-क्या खुश खबरियां क्य पूरा-पूरा साथ मिलने वाला है जिहां दोस्तों लाप के दरवाजे आपके लिए खुलने वाले हैं दोस्तों आपको बता दें कि आप से आप सभी के जीवन काल में धन की समास्याओं से निदान होने वाली है जिहां दोस्तों अब आपके जीवन काल में खुशियों का नया दोर शुरू होगा दोस्तों दिन की सुरुवात बहुती सुकुन दायक रहेगी अपनी चमताओं का भरपूर सदी विक्रें समाजिक समंदों का दारा भी विस्तरित होगा ज़रुवत मनब्रेक्ति लोगों की मदद करने से आत्मिक सुकुन मिलेगा और तनाव मुक्त हो को कुई खुश खबरी मिलेगी दोस्तों अनभवी लोगों का मारदर्शन और सलह आपके लिए महत्यपून रास्ते खोलेगी उसके साथ लाबदाइक विंदुमां पर विचार्श मर्ज भी होगा समाजी गतिवेदियों में सहयो करना आपका मान शमान बढ़ाएगा कुछ समय खुद के लिए भी जरूर निकालें इसे आपको बहुती शांती मिलेगी दोस्तों जीवन को शकारत्मा नजर ये से समझने की कोशिश करें परिवार जनों के साथ चरही गलत फेमिया का निवारन होगा किसी धार्मी अस्तल पर कुछ शमय वेतित करने से आपको शांती और मानशिक शुक देगा ताति साथ मन चाहा काम पूरा होने से शुकून भी रहेगा आतन विश्वास बढ़ेगा घर में निकट समंधियों के आगमन होगा ता आपसी विचारों का आदान परदान घर के वातारों को शुक नामा बना कर रखेगा इनके साथ साथ दोस्तों आपको इन दिनों में कुछ शाबदानिया भी देख कर चलनी होगी दूसरों से उमीद रखना व्यर्थ है बेतर होगा की अपनी कार छमता पर ही विश्वास रखें तिससे दारी समंधिय मामल में ज्यादा हस्त चेप करने की बज़े से माहल थोड़ा अस्त व्यर्थ हो सकत है साथ है अपने व्यक्तिकत जीवन पर भी किसी हस्त चेप ना होने दें कभी कभी सभाब में वहम और गुस्य की सिती रह सकती है जिसकी वज़े से परिवार लोग भी परेशान रहेंगे इन कम्यों में सुधार लाएं आयके साथ-साथ खर्चे भी बढ़ेंगे इसलिए वज़ट का भी ध्यान जरूर रखें कहीं भी निवेश करने से पहले उचीत जानकारी अवसलें तो ध्यान रखें कि अपने व्यक्तिकत कारे परनाली को किसी के समक्च भी सेयर न करें तस सिक्रेट ही रखें कोई आपकी गतिविदियों को नाजायत फैदा उठा कर आपको कुछ बदलाब होंगे अब अपने वहबार कुसलता दोरा नकारात्मों परिस्तियों को काबू में कर लेंगे अपनी योजनाव और काम करने की तरीकों को जाहर न करें ओपिस में किसी तरह की राज़तिक हो सकती है चापलूस लोगों के परभाव में ना आएं दोस्तों व सवास्तों में भी नजदे की आएगी पति-पत्नी के प्रियास्तों से परियास में सुख़त वतारण बना रहेगा प्रैम सम्वंध में भी प्रगलता आएगी आपके स्वास्त के बारे में देखा जाए तो मोशम की वज़ह से और इन्फेक्शन की समश्य रह सकती है स्वा से जोड़ी कोई भी परिशानी नहीं होगी दोस्तों सनिवार के दिन कंडे या अंगारे पर रखकर लोबान जलाएं और पूरे घर में घुमा दें सनिवार के दिन भगवान हनुमान जी का पुजा करने का भी विधान है माना जाता है कि सनिवार के दिन हनुमान जी की पुज सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब धन्यवाद